शेखपुरा मुख्य सड़क मार्ग पर लगातार सड़क दुर्घटनाएँ घटित हो रही है। ऐसे में एक सप्ताह के अंदर कई ऐसी घटनाएँ घटित हो चुकी है, जिसमें कई लोगों की जान जा चुकी है। तो कई लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए हैं। गुरुवार को भी मंदना गाँव से अपनी शादी के लिए बाइक से कपड़े की खरीदारी करने जा रहे दूल्हे और दूल्हे के दोस्त को टाटी पुल के नज़दीक एक हाईवा वाहन ने ठोकर मार दी। घटना में दोनों बुरी तरह से जख्मी हो गए। वहीं स्थानीय प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि घटना में दोनों युवक हाईवा के पहिए के नीचे आ गए। इसके बाद हाईवा चालक ने गाड़ी रोककर पहले दोनों को चक्के के समीप से बाहर निकाला। उसके बाद वाहन लेकर फरार हो गया। राहगीरों की मदद से दोनों को इलाज के लिए शेखपुरा सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। दोनों की पहचान हथियामा ओपी क्षेत्र अंतर्गत मंदना गाँव निवासी विस्नी मांझी का 30 वर्षीय पुत्र अवधेश मांझी और रेणु मांझी का 20 वर्षीय पुत्र करकू मांझी के रूप में की गई है। परिजनों ने बताया कि 12 मई को करकू मांझी की शादी होने वाली है। शादी के लिए अपने एक दोस्त अवधेश मांझी को गाड़ी पर बैठाकर खरीदारी करने शेखपुरा मुख्य बाजार आ रहा था। इसी दौरान टाटी नदी के समीप एक अनियंत्रित हाईवा ने पीछे से टक्कर मार दी। घटना में बाइक बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया, जबकि दोनों की हालत काफी नाजुक बताई जा रही है। दोनों को शेखपुरा सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए दोनों को नालंदा के पावापुरी मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया है। घटना के बाद मौके पर सदर अस्पताल पहुँचे परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। बता दें कि शेखपुरा बरबीघा मुख्य सड़क मार्ग पर लगातार ट्रकों के द्वारा कई लोगों को ठोकर मारने की घटनाएँ सामने आ रही है, जिसमें कईयों की जान जा चुकी है। पुलिस प्रशासन इस पर लगाम लगाने में पूरी तरह फेल साबित हो रही है, जिसका खामियाजा आम लोगों को अपनी जान देकर चुकानी पड़ रही है। बीएनपी न्यूज के लिए शेखपुरा से संवाददाता धर्मेंद्र कुमार की रिपोर्ट।